नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। आज हम बात करेंगे Parker Vector XL की। ये फाउंटेन पेन इंडिया में अवेलेबल नहीं है और अगर आपको ये मंगाना है तो काफ़ी महंगा आपको ये पड़ने वाला है, क्योंकि ये फाउंटेन पेन आपको यूरोप से इंडिया में मंगाना पड़ेगा और इंडिया में अगर ये ऑनलाइन अवेलेबल भी है तो बहुत ही ज़्यादा प्राइस पर अवेलेबल है। मैंने ये फाउंटेन पेन नीदरलैंड से मंगाया था और मैं आभारी हूँ डॉक्टर श्वेता का जिसने ये पॉसिबल किया और उनकी ही बदौलत ये फाउंटेन पेन मुझे मिला है इंडिया में। और देख सकते हैं, अभी निकाल लेते हैं इसको। ये देखिए पार्कर, और जिस तरह का आप पैकेज की एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं वही एक पैकेट आपको मिलता है, बॉक्स सेम मिलता है आपको, पार्कर 1888। तो ये देखिए अभी निकाल लेते हैं और ये है फाउंटेन पेन। तो आप यहाँ देख सकते हैं फाउंटेन पेन को, Parker Vector XL. तो पार्कर वेक्टर जो बॉल पॉइंट पेन है वो बहुत चलता है और उसी का एक इन्होंने थोड़ा सा बड़ा वर्जन निकाला था, Parker Vector XL ball point pen. इसी तरीके से इन्होंने एक इसका फाउंटेन पेन भी निकाला है। तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको मिल जाती हैं। इसके नीचे शायद पेपर वर्क नहीं है। ये देखिए यहाँ पे यूरो 23 यूरो का है ये, और मुझे लगभग लगभग ये 1700 रुपीज़ का वहाँ से पड़ा था। और ये कैटरेज पार्कर की स्टैंडर्ड कैटरेज, काफ़ी लॉन्ग कैटरेज रहती है। और देख लेते हैं मेटल का बना हुआ है ये, और अंदर की तरफ देखिए फिटिंग जो कि कैप में रहती है। और ये है स्टेनलेस स्टील की क्लिप। प्राइस टैग निकाल लेते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए आप, ये क्लिप, एरोहेड क्लिप, पार्कर का सिंबल, ये देखिए नीचे पार्कर का सिंबल और पार्कर लिखा हुआ है। पीछे की तरफ कैप पर कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो दोस्तों ऊपर यहाँ पर देखिए ये पार्कर का सिंबल बिल्कुल हेड पे भी बना हुआ फ्लैट हेड है और उसके ऊपर एक फिटिंग है जिसके ऊपर पार्कर का सिंबल बना हुआ है। और ये देखिए बैरल जो है, बैरल भी मेटल का बैरल है और काफ़ी शाइनी कोटिंग की गई है। अंदर की तरफ फिटिंग है जिसके अंदर स्क्रू है सेक्शन में फिट करने के लिए। ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक का सेक्शन है ये देखिए। और निब देखिए, निब सोनेट की तर्ज पर है और निब के ऊपर लिखा हुआ है पार्कर। पीछे की तरफ देखिए फीड, और जैसा कि आपने फीड पे देखा है कि फीड पे साइज़ लिखा रहता है निब का, और इस फीड के ऊपर कुछ नहीं लिखा हुआ है। एम जो साइज़ है वो निब के ऊपर ही लिखा हुआ है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट आपको यहाँ पे इस निब के साथ मिलेगा कि निब के ऊपर ही मीडियम साइज़ लिखा हुआ है। और टिप देखिए, अलग से ही टिप आपको दिखाई पड़ेगी, बहुत ही बेहतरीन से टिप इसकी फाउंटेन पेन की मिल जाती है।
फीड भी कुछ डिफरेंट सी है इसके अंदर, तो आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि काफ़ी अच्छा ये फाउंटेन पेन लिखने वाला है। तो दोस्तों बैरल बहुत कुछ स्पेशल नहीं है, अलग-अलग कलर्स में मिल जाता है। जैसे ये ग्रेइश ब्लूइश है, उसी तरह से आपको ग्रीनिश भी मिल जाता है और कई कलर्स में आपको मिल जाता है, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं। इसके अंदर कैटरिज। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने आपको बताई थी कि जो यूरोपियन फाउंटेन पेन होते हैं उसमें पार्कर कन्वर्टर नहीं देता है। देखिए इसके अंदर भी कोई कन्वर्टर नहीं आता है। इंडिया में अगर ये फाउंटेन पेन पार्कर लेकर के आएगा तो हंड्रेड परसेंट है कि वो कन्वर्टर ज़रूर देगा, क्योंकि उसको पता है कि इंडियंस लोग कन्वर्टर के बिना शायद ही ये फाउंटेन पेन खरीदेंगे। अभी कार्ट्रिज को हम इसमें फिट कर लेते हैं। कार्ट्रिज फिट करने का तरीका क्या है, कार्ट्रिज को लीजिए, जिस तरफ से पंक्चर होती है वो कार्ट्रिज उस तरफ को सेक्शन के अंदर डालिए और यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हैं पंक्चर होते हुए आपको दिखेगा। ये, ये देखिए, जैसे ही पंक्चर हुआ वैसे ही इंक का फ्लो सेक्शन के अंदर हो गया। वो क्लियरली आप ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक के अंदर देख सकते हैं। अब हम बैरल को बंद कर लेते हैं, राइटिंग एक्सपीरियंस ले लेते हैं इसका और फिर देखते हैं कि फाइनल रिव्यू हमारा इस फाउंटेन पेन के बारे में क्या है। इस तरह का फाउंटेन पेन है, आप सारी डायमेंशन ऊपर देख सकते हैं, मैंने लिखी हैं। और हैवी है फाउंटेन काफ़ी, आई थिंक अट्ठारह बीस ग्राम का होगा ये, वो भी आपको मैं दिखा दूंगा। आइए अब हम ले लेते हैं एक जर्नल नोटबुक जो कि स्टूडेंट यूज करते हैं। बहुत ही पतला पेपर होता है इन बुक्स का। हाँ, थोड़ी ये स्मूथ ज़रूर होती हैं और आपको इसी तरह की नोटबुक लेनी चाहिए। तो राइटिंग सैंपल लेते हैं। This is Parker world. तो दोस्तों यहाँ आपने देखा जो राइटिंग आ रही है, किस तरह की राइटिंग इस फाउंटेन पेन से आ रही है। इसी के अंदर हमने पार्कर की कार्ट्रिज का इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों ये था एक बहुत ही बेहतरीन sample, silky smooth fountain pen चल रहा है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है और मीडियम साइज इसका निब है। निब आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत निब आपको ये इसके साथ मिल जाता है। बहुत ही जो टिप है, टिप की आप देख सकते हैं, शाइनिंग इसकी देख सकते हैं निब की, और टिप की क्लीनलीनेस और टिप का शेप भी आप देख सकते हैं किस तरह का टिप का शेप इसमें है।
तो फील्ड सिस्टम निब बहुत ही बेहतरीन है इस फाउंटेन पेन का। इस फाउंटेन पेन को आप बेझिझक खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपको ये इसके ओरिजिनल प्राइस पे मिले तभी आप इसको खरीदिएगा। ज़्यादा पैसा देने की आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस रेंज में और भी फाउंटेन पेन अवेलेबल हैं जिनको आप बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।